नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज तारीख है आपकी 24 फरवरी 2021। क्या कुछ शिक्षा से संबंधित जो है वो न्यूज़ निकल कर आई है, चलिए सभी की बात कर लेते हैं। तो टोटल तीन न्यूज़ है आपकी। सबसे पहली न्यूज़ है, एडेड कॉलेज जो है उनमें उन्नीस हज़ार पदों पर की जाएगी भर्ती। तीन अहम शिक्षक भर्तियों की प्रक्रिया इसी सप्ताह से जो है वो होगी, ऐसा इसमें लिखा है। प्रयागराज से आपकी न्यूज़ प्रकाशित हुई है। इसमें लिखा है कि प्रदेश में शिक्षक बनने की लालायित जो युवा हैं उनके लिए बड़ी खुशखबरी है। आज शासकीय सहायता प्राप्त जो एडेड कॉलेज है उनमें उन्नीस हज़ार चार सौ पाँच पदों की शिक्षक भर्तियाँ इस सप्ताह शुरू हो रही हैं। ये भर्तियाँ तीनों तरह के एडेड कॉलेज में होनी है, केवल पदनाम और अर्हता आदि में भिन्नता है। दो भर्तियों की तारीखों का ऐलान पहले ही हो चुका है और तीसरी भर्ती का संशोधित विज्ञापन आने का वादा खुद बोर्ड अध्यक्ष प्रतियोगी से जो है वो कर चुके हैं। तीनों ही भर्तियाँ जो है उनकी राह लंबे समय से देखी जा रही है। ASSISTANT PROFESOR भर्ती सबसे पहला इसमें लिखा है कि एडेड महाविद्यालय जो है उनमें ASSISTANT PROFESOR के 2003 पदों की भर्ती चार साल बाद आई है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने 25 फरवरी से ऑनलाइन आवेदन लेने का ऐलान किया है। भर्ती जो है वो सैंतालीस विषयों के लिए जो है हो रही है। ऑनलाइन शुल्क जमा करने की अंतिम तारीख 26 मार्च है। साथ ही साथ जो इसकी परीक्षा है वो 26 मार्च घोषित जो है वो है 26 मई से, क्योंकि 26 मार्च को घोषित है अंतिम तारीख ऑनलाइन शुल्क की 26 मई से चरणवार कराई जाएगी परीक्षा। इसके लिए विषय जो विशेषज्ञ हैं उनका भी चयन जो है वो पूरा हो चुका है। सेंटर में लिखा है TGT जो PGT है उसका संशोधित विज्ञापन। इसमें लिखा है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड एडेड माध्यमिक जो कॉलेज हैं उनमें प्रवक्ता और प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक TGT PGT TGT 2020 का संशोधित विज्ञापन इसी सप्ताह जारी हो सकता है और इसमें 15,508 पदों के लिए 29 अक्टूबर को विज्ञापन जारी हुआ था, लेकिन इसमें दो संशोधन करने के लिए 18 नवंबर को विज्ञापन निरस्त कर दिया गया था और चयन बोर्ड अध्यक्ष ने जो प्रतियोगी हैं उनसे फरवरी माह में ही संशोधित विज्ञापन जारी करने का वादा किया था। चयन बोर्ड ने चार साल के इंतजार के बाद ये भी भर्ती जो है वो घोषित की है। तो ये सब टोटल मिला के यहाँ पर जो ऊपर हेडलाइन में आप देख रहे थे उसके बाद की गई है। साथ ही साथ प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक चयन प्रक्रिया लिखा है कि प्रदेश के तीन हजार उनचास एडेड जूनियर हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापक सहायक अध्यापक के जो अठारह सौ चौरानवे पदों का विज्ञापन है वो 25 फरवरी को जो है वो जारी होगा। पहले ही बताया था मैंने कि एक सप्ताह बढ़ गया है, तो अब 25 फरवरी को जारी होने की बात की गई है। अब बढ़ इसी समय होता है, कितना और लेट होता है ये तो आपको कल ही जो है वो पता चलेगा। साथ ही साथ ऑनलाइन पंजीकरण और आवेदन 3 से 17 मार्च तक जो है वो हो सकेंगे। लिखित परीक्षा इसकी 18 अप्रैल को जो है वो कराई जाएगी। पहले आपकी ध्यान है लगभग 10 या 11 अप्रैल को थी। शासन ने इसमें दोनों पदों के लिए एक प्रश्न पत्र अनिवार्य किया है, जबकि दूसरा प्रश्न पत्र केवल प्रधानाध्यापक पद के लिए होगा।
इस भर्ती का भी एक साल से इंतजार लगातार किया जा रहा है। बाकी यहाँ पर कुल पदों को लेकर भी गिनाया गया है कि अठारह सौ चौरानवे जो अभी मैंने बात की, 2003 जो है पद जो महाविद्यालय उनके ASSISTANT PROFESSOR भर्ती में और 15,508 पद पर TGT PGT में होगी भर्ती। तो इन्हीं को कुल मिलाकर यहाँ पर लगभग 19,000 जो है वो बताया गया है। नेक्स्ट न्यूज़ भी सेम इसी टॉपिक से ही संबंधित है, क्या कि तीन बड़ी शिक्षक भर्तियां इसी हफ्ते। अवसर जूनियर हाई स्कूल जो है उससे लेकर डिग्री कॉलेज तक में भरे जाएंगे खाली पद, तारीख जो है उनका ऐलान। तो इसमें भी देखिए वही सारी चीजें लिखी हुई हैं ASSISTANT PROFESSOR के संबंध में, उनका रास्ता साफ। इसी के साथ साथ 19,405 पदों को लेकर यहाँ पर भर्तियां की बात की गई है, कई वर्षों से खाली है पद। साथ ही साथ 25 फरवरी देखिए यहाँ पर भी मेंशन किया गया है कि 25 फरवरी से शुरू होंगे जो JUNIOR SUPERTET को लेकर मैंने पहले ही बताया था, इसमें सहायक अध्यापक और प्रधानाध्यापक के पदों पर आवेदन जो है वो लिए जाएंगे। अगली और इस वीडियो की लास्ट न्यूज़ है, नई शिक्षक भर्ती जो है वो शुरू करने की मांग जो है वो उठाई। प्रयागराज से आपकी न्यूज़ है कि परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में नई शिक्षक भर्ती शुरू करने की मांग को लेकर जो बेरोजगार हैं उन्होंने मंगलवार को परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय, बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय और जिला अधिकारी कार्यालय के जो अफसर हैं उनको ज्ञापन जो है वो सौंपा है। डीएलएड, बीटीसी और टीईटी सीटेट पास जो बेरोजगार हैं उनका कहना है कि बेसिक शिक्षा विभाग के पास सहायक अध्यापकों के 51,112 पद रिक्त हैं। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में यह बात स्वीकार भी की, लेकिन भर्ती जो है वो शुरू नहीं हो पा रही है। कहा है कि शिक्षक भर्ती का विज्ञप्ति जल्दी जारी किया जाए, अन्यथा सड़क पर उतरने पर मजबूर होंगे। ज्ञापन सौंपने वाले जो छात्र थे उन सभी लोगों में ये सभी लोग जो है वो मौजूद थे। तो यही था हमारे आज के इस अपडेट में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी अवश्य जुड़ जाइएगा। और ये जो आप देख रहे हैं एडेड जूनियर हाई स्कूल वाली जो वैकेंसी है, इसके लिए मेहनत अच्छे से कीजिए और कम पद जरूर है पर कहीं ना कहीं कंपटीशन हर जगह है, तो अच्छे से अच्छे जो मेहनत है उसको करिए। तो मिलते हैं चलिए अगले वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।